दन्यबाद मित्रों, मैं नागेंद कुमार याद हूँ, RN Competitive Classes में एक बार आपका स्वागत करता हूँ, जैसा कि मैं आपको बताया हूँ, कि पहले जो है आपका हिंदी के बनमाला से अभ्यास प्रश्न पत्र में लेकर आपके शामने उपस्तित था, अब उसी क्रम में मैं हिंदी बनमाला का टॉपिक समाप्त होने के बाद मैं आज पुना जो है उसके दूसरे चिप्टर वर्तनी से अभ्यास प्रश्न पत्र लेकर पहला मैं आपके सामने उपस्तित हूँ, और आप जानते हैं कि वर्ण माला, वर्तनी इन सबी से आपकी परिक्षाओं में टेट है, सुपर टेट है, SSE है, समिक्षा दिकारी है, PCS है, इन सभी में आपके प्रश्न क्या होते हैं आते हैं, अता मैं ये प्रश्णों का जो है सिलसिला जो है वरतनी से लेकर ये पहला अभ्यास प्रश्ण पत्र आपके शामने उपस्तित हूं यदि आपको यह वीडियो प्रशंद पड़े तो आप लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करिएगा जैसा कि आप जानते हैं इसमें कि अभ बने ना भरऊसा रखो कि जो तुम्हें खोएगा यकीननों वह रोएगा यह जो है आपका मोटिवेशनल है आपको अपनी अच्छाई पर अपने पर इतना पॉजिटी थाट अपने अपने इतना विश्वास रखना है कि अधि तुम्हें खोदे को देने वाला भी पस्ता ह कि हमने ऐसा पत्थर खोया जो हीरा था और नाप जो पाने वाला वह भी जो है आपका प्रशनों का सिलसले में पहले प्रशन होगा ध्यान देंगे आप पहले आंसर करेंगे फिर इसके बाद हम बताते हैं चलिए तो पहले हम प्रशनों के सिलसला में सबसे पहला प्रशन देखते हैं प्रशन एक है कि वरतनी की द्रिष्टी से असुद्य सब्द का चैन करना इसमें आपको बताना है सरचन यानि स्मुर्शू कवियत्री इन में से कौन सा आपका असुद्य सब्द है चलिए मैं बताता हूँ इसका सही आंसर होगा यानि जो है आपका असुद्य सब्द यानि अर्थात भी इसका आपसन क्या है असुद्य है चलिए अगला है हम लोग देखते हैं अगले प्रश्ण में इन में से कौन सा सब्द सुद्ध है इसमें सुद्ध देखना है यानि बालमिकी उज्जवल और द्वन्द इन में से कौन सा सुद्ध सब्द है चलिए तो इसका आंसर सही होगा आपका को यानि जो इसमें यानि सुद्ध सब्ध है यानि कैसा है सुद्ध सब्ध है चलिए अगले प्रश्न के तरफ चलेंगे हम लोग तीसरा है इन वे से कौन सी बरतनी ठीक है यानि सुद्ध है रचैता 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 और रचैता आप सन आप जल्दी जल्दी लगाएंगे और मैं आप से बताता हूँ कि यदि आप कोई वीडियो परशन पढ़े तो आप लाइक, सेर, सब्सक्राइब जरूर करिएगा चलिए इसका सही आंसर होगा रचैता चलिए अगले प्रशन के तरफ चलते हैं अगला प्रशन आपका है चार नमर प्रशन इस पर ज्यान देते हैं वर्तनी की दिर्श्टी से निमनलिखित में से सुद्ध सब्द है लगाएं उपरयूक्त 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 चलिए आंसर लगाएं चलिए इसका सभी आंसर होगा आपका को उपर युख्द यह आपका आंसर सही है चलिए अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं इन में से सुद्ध वर्तनी वाला सब्द कौन सा? इसको तो इसमें सही आपका आंसर होगा आसरी बाद यह प्रश्ण जो है मैं आता दूं आपको यह जो है आपका आरो ए आरो प्रश्ण का यह प्रश्ण है चलिए अगला प्रश्ण है नेमें लिखिस सब्दों में से सुद्ध सब्दों का चैन कीजिए सुद्ध चैन का सब्द का स करिए सन्यास सन्यास सत्रायास सन्यास इन्वे से कौन सा सही है आपको बताने आंसर लगाईए इसका सही आंसर थोड़ा साप लगाएंगे इसका तो चलिए हम बताते हैं इसका सही आंसर आपका होगा यानि सन्यास यानि इसका सही आंसर आपका सन्यास है चलिए अगले तरफ चलते हैं निम्लिखित में से वर्तनी का दिरिष्टी से सुद्ध सब्द का चैन करना है पुज्यनिय उज्वाल परिपार्श्वीक जियोत्सना इन में से कौन सा सुद्ध है चलिए तो मैं इसका अंसर बताता हूं इसका सही आंसर होगा परिपार्शविक यह इसका सही है चलिए अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं आपका आठवा नमबर प्रश्ण है ध्यान देंगे हम लोग इसमें निमलेकित में सुध्य सब्द का चैन करिए पुजयनिय पूजयनिय इनमें से जो है कौन सा सई होगा आंसर लगा VC चले इसका आंसर सही होगा गश पूजनी यह चले नेक्स प्रशन के तरफ चलते हैं नहीं हम लिखिस सब्दों में सुद्य सब्द है जी जीवींसा जी जीवींसा लगा है आंसर चलिए तो इसका सही आंसर में बताता हूं इसका सही आंसर होगा खा चलिए नेक्स प्रशन के तरफ चलते हैं सुद्ध बरतनी का कौन सा सब्द है सुद्ध बरतनी उत्रिड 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 कौन सा इसमें आंसर सही है आंसर प्रेमचंदर प्रेमचंदर प्रेमचंद इसमें कौन सही है आंसर लगाएं और मैं पुना एक बार आपको बताता हूं यदि आपको वीडियो प्रेशंद पड़े तो आपने इसी तुरुप से लाइक से और सस्क्राइब ज़रूर करिएगा चलिए तो इसका सही आंसर होगा प्रेम चंद है चले नेक्ष प्रश्ण के तरफ चलते हैं लोग अगला प्रश्ण है आपका बारा नंबर प्रश्ण 12 नम्म्र प्रश्ण है सुध्य सब्द का चैन करी है ओद्योगिक ऊधः योगिक आंसर लगाएंगे चलिए तो इसका सही आंसर है आपका ओद्योगिक दूसरे वाले में आते हैं सुध्य वरतनी का चैन कीजिये सम्षान, शम्षान, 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 शम्षान इसमें से चारो आपसन में कौन सा ही है, सुद्ध है चलिए, इसका सही आंसर होगा, शम्षान यह आपका गव आंसर सही है चलिए, नेश्च पे चलते हैं वर्तनी की दिश्टी से कौन सा सब्द सुध है इसको आपको पता करना है अनुग्रिहिता अनुग्रिहिता अनुग्रहिता चलिए तो इन में जो सही आपका आंसर होगा यह आपका खौ लेकिन इसमें थोड़ा सा मुझसे गलती हुआ है अनुग्रिहि लिखे है हाप पे बड़ी का मातरा है यहाप कहोना चलिए अगले प्रस्ण पर चलते हैं पंदरा नंबर बरतनी की दिश्टी से कौन सा सब्द सही है लगाना है कौन सा इसमें आंसर सही है आंसर लगाईए जल्दी और आप जो है अगर जो ये वीडियो आपको लाइक से फशंद आते तो आप लाइक से और सब्सक्राइब जरूर करिएगा तो इसका आंसर सही है जियोशना अगले आंसर के तरफ चलते हैं अगला प्रश्ण है आपको बताने है चलिए अगला सब्द सुद्ध है इसमें अधिशासी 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 और अधिशासी चलिए चलिए बताएंगे आप लोगो तो शही इसका आंसर में बताता हूं इसका सही आंसर होगा अधिशासी अपने आपको चेक करिए आप कितने प्रश्णों को सही कर लेते हैं चलिए फिर इसके बाद बताना है इनमें से सुद्वरतनी सब्द है सुद्वरतनी सब्द का चेन करना है आपका है मैठिली सरन मैठली सरन मैठीली सरन और मैठीली सरन चलिए जल्दी रहे चलिए तो इसका सही आंसर होगा मैथिली सरन मैथिली सरन गुप्त का नाम से मैथिली सरन इसका सही आंसर है चलिए अगले प्रशन के तरफ चलते हैं लिमलिखित में से कौन सरोतम बरतनी का चैन करना है हमको गरिष्ट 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 गरिमिष्ट हुआ इनहें से कौन सा jsem consum ऊगा चलिए चलिए तो मैं बताता हूँ इसमें सही आंसर आपक कौन सा होगा गरिश्ट इसका सही है चलिए अगले परशन के तुप से ऊनिशनिम्ण नम्बर निम्लिखी बरतनी में ढ était को सप्ताना याली बरतनी की दिष्टी से सुद्ध सब्ड कौन सा है नरक नरक इसके बाद आ SMITH और नक्र इसमय से कौन सा सई है आंसर लगाए आप जल्दी से जरो से इसका आंसर लगाना है आपको जरूर आप इसको लइक से सब्सक्राइब करें आपने च 것으로 करें कि कितना प्रश्ण हम इसमें से सही कर लेते हैं कितना कर लिए हैं फिर अगले जो है हम जो है इसी अभ्याज के साथ दूत्रे में फिर कला में वाप्षाओंगा चलिए तो इसका सही आंसर होगा नरक इसका सही आंसर क्या होगा नरक चलिए अगले प्रश्ण के तरफ चल इन में से कौन सा गलत है चलिए तो मैं इसका अंसर से बताता हूं आपका यह स्रिंगार जो है यह गलत है क्योंकि आपको मालूंगा स्रिंगार ऐसे होता है सही यह स्रिंगार सही है आपका ख्याल करेंगे और यह प्रश्ण आपका समिक्षा जिकारी में पूछा हुआ है ऐसे लिखा सही होगा चले तो इसका जो है असुद्ध सब्ध है स्रिंगान चले अगले प्रशन के तरफ चलते हैं 21 नमर निम्न लिखित में से एक वर्तनी असुद्ध है उसको बताना है सुसुर्षा ससुर्षा वेश्वूशा और मनीश्षा लगाए जल्दी से आंसर चले इसका आंसर सही होगा आपका शशुर्षा यह आपका आंसर क्या है आपका देखेंगे हम लोग कि यह आंसर आपका गलत है चले निश्ट वे अंसर के तरफ चलते हैं इनमें से सुद्ध वर्तनी का सब्द है सुद्ध वर्तनी इनमें से कौन सा है चले दिया है आपका अनिधीकृत अनाधीकृत अनधीकृत और अनधीकृत इन में से कौन सा आपका आंसर सही है लगाए आंसर जल्दी से चलिए तो इसका सही आंसर होगा आपका घह यानि अनिधीकृत अनिधीकृत इसका आंसर क्या है सही है चलिए अगले प्रश्ण में आते हैं तेश नमर निमलेखित में से कौन से सुद्ध वर्तनी है अंजली अंजली और अंजली और अंजली इन में से कौन सा सही है चलिए तो इसका आंसर में बताता हूं इसका सही आंसर अंजली यह आपका आंसर क्या है सही है चलिए अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं एक उससे चलने से पहले मैं पुना एक बार आपको याद दिलाता हूं कि यदि आपको वीडियो प्रसंद पढ़े तो आप लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिएगा चलिए इनमें से सुद्वरतनी का चैन करना है सुद्वरतनी कौन है स्रिष्टा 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 और इस्ट्रिष्टा इसमें कौन सा सही है चलिए तो इसका सही आंसर है आपका खा यह निस देश्टा यह आपका आंसर क्या है सही है चलिए अगले प्रश्ण के तरफ चलते हैं अगला प्रशुद्ध जो है शब्द छाटिये आपका अभ्यास्त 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 चलिए सही आंसर इसक चलिए इसका सभी आंसार होगा अभ्यास्त तो यह दोस्तों मेरा आज करहां वर्तनी के जुए सुध्र आप जो है वरतनी के जो प्रश्नों का यह अच्छा है जो पचीस प्रश्न आपके लिए लेकर आया था यह पूना मैं इसी के साथ उपस्तित होंगा यह जितने प्रश् यदि आपको ये प्रशन पढ़े तो आप लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिए इन्हीं के सब्दों के साथ मैं धन्यबाद देता हूं